Maulana Tariq Jameel साहब से कब मुलाकात हुई, कितनी दफ़ा हुई और क्या बातें हुई?
फैसलाबाद में बुलाया था अपने घर। तो फिर वहाँ पे जब मैं गई तो मैंने maulana tariq jameel साहब से मेरी मुलाकात हुई और उनके बड़े बेटे से भी हुई। उन्होंने मुझे कहा था कि ना मैंने सन 2000 में याद किया shajra nasab, तो मैं अल्लाह ताला के नबी के पास गया रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, तो मैंने उनको सुनाया। मदीने में जो गुज़रा वो ज़माना याद आता है, मदीना याद आता है।
MYK news की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं MYK news और मैं हूं आपके साथ Sanam Waqas और मेरे साथ मरियम अकमल ऐसी बच्ची मौजूद है जिसने 3.5 साल की उम्र में ही हजूर पाक का shajra nasab याद कर लिया और रोज़ा रसूल पर जाकर सुनाया और इसकी वो वीडियो इतनी वायरल हुई कि maulana tariq jameel साहब ने इसको मिलने के लिए बुला लिया। अब ये 11 साल की है और ये काफ़ी बार maulana tariq jameel साहब से मिल भी चुकी है। अब मैं ये इसी से पूछती हूँ कि इतनी छोटी सी उम्र के 3.5 साल में जो है वो इतना इश्क रसूल और ऐसा शौक़ इसके अंदर कहाँ से आया, क्योंकि 3.5 साल के बच्चे को तो ऐसी बातों का पता ही नहीं होता। और maulana tariq jameel साहब से कब मुलाकात हुई, कितनी दफ़ा हुई और क्या बातें हुई? बेटा, maulana tariq jameel साहब से आपकी पहली बार मुलाकात कब हुई थी?
जी, मेरी जब मैंने आप वसल्लम को shajra nasab सुना के आई थी तो उसके बाद जब मैं वापस आए थे तो उसके बाद maulana tariq jameel साहब ने हमें बुलाया था।
अच्छा, कितनी बार मुलाकात हो चुकी है?
जब मेरी 5 से 6 दफ़ा हो गई है। फैसलाबाद में बुलाया था अपने घर, तो फिर वहाँ पे जब मैं गई तो मैंने maulana tariq jameel साहब से मेरी मुलाकात हुई और उनके बड़े बेटे से भी हुई। तो मैंने आज तक maulana tariq jameel साहब जैसा कोई इंसान नहीं देखा जो दूसरों को इतनी ज़्यादा इज़्ज़त और मोहब्बत से पेश आएँ। तो जी, उन्होंने मुझे कहा था कि ना मैंने सन 2000 में याद किया shajra nasab, तो मैं अल्लाह ताला के नबी के पास गया रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, तो मैंने उनको सुनाया।
उनकी फैमिली से भी मिले? तो उन्होंने कहा कि मैंने बहुत सारे और लोगों से भी सुना है या सुनाया है।
जी, उन्होंने मुझे बताया कि बहुत सारे मैंने बच्चों से भी सुना है और सबसे सुना है, लेकिन उन बच्चों को ना मतलब पूरा नहीं आता, मतलब 2-3 वर्ड्स सुनाते हैं फिर भूल जाते हैं वो। तो उन्होंने बताया कि आप पहली बच्ची हो जिसने मुझे सारा सुनाया है।
तो आपने 3.5 साल की उम्र में पूरा याद कर लिया?
जी।
फ़ोन से ही देखकर?
जी।
ठीक है। और कुरान पाक पढ़ने किस उम्र से जाना स्टार्ट हुई? 4-5 साल की उम्र से?
जी। तो उसके बाद ना उन्होंने बोला मेरी मरियम आई, मेरी मरियम आई, जब वो एंटर हुए रूम में, तो उसके बाद उन्होंने मुझे कहा कि आप मुझे shajra nasab सुनाओ, तो फिर मैंने उनको सुनाया।
कैसे सुनाया था? हमें भी थोड़ा सा वो अंदाज़ क्या था कि वो इतना वो वायरल हो गया और किस तरीके से वो मासूम सी बच्ची ने उसको सुनाया?
जी।
अल्लाह के नबी आपसे बहुत प्यार करती हूँ, मैं आपको सलाम पेश करती हूँ। अल्लाह के नबी आप सच्चे, आपकी नस्ल सच्ची, आपकी जद सच्ची, आपका shajra nasab सबसे आला, आपकी ज़ात अल्लाह के बाद सबके आला, आपके हमारे दरमियान आखिरत का पर्दा है और अल्लाह ताला ने आपको ज़िंदगी दी है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्दुल मुनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुवई बिन गालिब बिन फ़हर बिन मालिक बिन नज़र बिन किनाना बिन खुज़ैमा बिन मुदरिका बिन इलियास बिन मुज़र बिन नज़ार बिन मुअद बिन अदनान बिन अवद बिन हमेसा बिन सलमान बिन औज़ बिन बौज़ बिन कमवाल बिन उबई बिन अवाम बिन नाशिद बिन निज़ार बिन बलदास बिन इदलाफ बिन ताबिक बिन जाहिम बिन नाहिज बिन माही बिन ऐफ़ी बिन अबकर बिन उबैद बिन अद्दुआ बिन हमदान बिन संबर बिन यसनबी बिन यहजन बिन यलहन बिन इरावा बिन ऐज़ी बिन ज़ीशान बिन ईसा बिन अतनात बिन इहाम बिन मुकस्सर बिन नाहिद बिन ज़ारा बिन समी बिन मज़ी बिन एवक बिन अराम बिन किदार बिन इस्माइल बिन इब्राहीम बिन आदिल बिन अहूद बिन सरोज बिन रऊफ़ बिन फ़ाइज बिन आबिल बिन अफरशाद बिन साम बिन लूह बिन लामिक मतुशालिक बिन इदरीस बिन यरद बिन मलहलील बिन किनान बिन अनोश बिन शीश और बिन आदम अलैहिस्सलाम।
सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह। आप मुझे ये बताओ कि जब maulana tariq jameel साहब को आपने सुनाया तो आपने उनसे पूछा कि आप को देखकर मैंने याद किया है या आपको मैं सुनती थी शुरू से बचपन में? क्योंकि जब आपने ये पहली बार पढ़ा तो 3.5 साल की थी आप, तो 3.5 साल की बच्चा तो बिल्कुल छोटा होता है, उसको क्या पता कि कौन आलिम है या कौन नात ख़ां है या कौन क्या पढ़ रहा है। तो फिर क्या रद्द अमल था उनका?
जी, जब उन्होंने मुझे बुलाया उसके बाद मुझसे सुना तो उसके बाद उन्होंने कहा कि अपने उनको वैसे पता था कि मैंने उनसे याद ही किया, उनसे स्पीच देखी, फिर भी उन्होंने मुझसे पूछा कि आपने इसको कैसे याद किया। फिर मैंने उनको कहा कि मैंने आपकी स्पीचेस सुन सुन के याद किया।
3.5 साल की उम्र में मामा लगा कर देती थी maulana tariq jameel साहब को कि आप इनको सुनो, या खुद ही शुरू से ही शौक था?
नहीं, मैं खुद ही लगाती थी।
तो बच्चे तो कार्टून देखते हैं इस उम्र में।
नहीं, मैं जब मामा कार्टून लगा के देती थी, जब एक वीडियो फिनिश होती है दोबारा न्यू स्टार्ट होती है ना, तो उसके बाद ऐसे नात आई, उसके बाद ऐसे आ गया बयान। फिर उसके बाद जब मुझे पता चला कि बयान है तो फिर मैं लगा लेती होती थी खुद ही। जब वो मोबाइल का यूट्यूब पे स्पीकर होता है ना, उस पर मैं बोल के लगाती थी।
तो अभी स्कूल में नात वगैरह पढ़ती हो, दोस्तें कहती तो होंगी कि हमें भी सुनाओ या हमें भी याद कराओ?
जब कोई स्कूल का फंक्शन होता है तो मुझे वो कहते हैं कि नात सुनाओ, और shajra nasab भी एक बार उन्होंने सुना मुझसे।
तो वैसे आप शरारती हो?
जी, कर लेती हूँ कभी कभी।
<laughs> मतलब ज़्यादा तंग तो नहीं करती मामा को?
नहीं।
कोई अच्छी सी प्यारी सी नात सुनाओ।
दर अक़दस पे हाले दिल सुनाना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीने में जो गुज़रा वो ज़माना याद आता है, मदीना याद आता है, अदब से बैठ कर उस गुंबद खज़रा के साए में नबी की याद में आंसू बहाना याद आता है, मदीना याद आता है।
और कोई ऐसी नात जो आपको बड़ी पसंद हो और आप
जी मुझे अरबी में नात आती है।
सुना दें।
जी। मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा मंबाउन सफ़ा सय्यिदुल अंबिया मिशअलुन फिल वफ़ा काना फ़ी अत्फ़िही लियदामतिफ़ा। मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा मंबाउन सफ़ा सय्यिदुल अंबिया मिशअलुन फिल वफ़ा काना फ़ी अत्फ़िही लियदामतिफ़ा। हन्ना क़ल्बी कहू फ़द शौसन इलैहि लिसअरजु सिवा शुर्बतन मिन यदैहि। अस्सलातु अलैहि वस्सलामु अलैहि। लिस्समाइ इल्तक़ा फ़अता मिन नक़ा वअदा मजनुहु लय्यिमन मुशरिका। क़ाल फ़ी अत्फ़िही लियहा नतिफ़ा क़ाल फ़ल्बितहु फ़कशौ फ़िल वफ़ा। मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा मंबाउन सफ़ा सय्यिदुल अंबिया मिशअलुन फ़िल वफ़ा काना फ़ी अत्फ़िही लियदामतिफ़ा।
माशाअल्लाह, ये अरबी में नात किस तरह से याद की?
जी ये भी मैंने यूट्यूब से देख के याद की।
तो आसानी से याद कर ली।
जी।
अच्छा मरियम, आप तो बचपन से बड़ी इंटेलिजेंट हो, लेकिन आपकी उम्र के बच्चों को इतना शौक़ नहीं होता इस तरह का, उनको कार्टून देखने का शौक़ होता है या खेलने का, बड़ी मुश्किल पढ़ाना पड़ता है। तो ऐसे बच्चों को क्या मैसेज देना चाहोगे कि जो पढ़ते नहीं हैं और अपने अम्मी अब्बू को बड़ा तंग करते हैं?
अपने खौफ ख़त्म करें। तीन ही खौफ होते हैं इंसान की ज़िंदगी में। नंबर 1 मौत, कि कोई मुझे मार ना दे। अल्लाह ताला का इरशाद है कि ज़िंदगी और मौत सिर्फ मेरे ही हाथों में है। नंबर 2 कि कोई मुझे ज़लील ना कर दे। अल्लाह ताला का इरशाद है कि इज़्ज़त और ज़िल्लत सिर्फ मेरे ही हाथों में है। नंबर 3 कि कोई मेरा रिज़्क़ ना छीन ले। अल्लाह ताला का इरशाद है कि रिज़्क़ सिर्फ मेरे ही हाथों में है। तो डर किस चीज़ का, अल्लाह हमारे साथ है।
बेशक जी, माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह कि बच्ची ने बड़ी खूबसूरत बात की कि अल्लाह ताला का इरशाद है कि इज़्ज़त और ज़िल्लत मेरे हाथ में और रिज़्क देने वाला मैं हूँ। इतनी सारी चीज़ों का हमें पता है, हम मुसलमान हैं और हमें अच्छी तरह से पता है कि अगर खुदा ना चाहे तो एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। फिर भी हम यहाँ पर लोगों का हक मार रहे हैं और दुनिया को मजबूत करने के लिए अपनी आखिरत जो है वो हम तबाह कर रहे हैं। तो ये दुनिया की ज़िंदगी मुस्तकिल ज़िंदगी नहीं है। अल्लाह के रास्ते पर चलें, अल्लाह के नबी के रास्ते पर चलें और अपनी आखिरत को खूबसूरत बनाएं, क्योंकि हमेशा रहने वाली ज़िंदगी मौत के बाद शुरू होनी है। और अगर हम अच्छे अमाल दुनिया में कुछ कर जाएंगे तो हो सकता है कि शायद हमें उस अमाल के नतीजे में अल्लाह ताला जन्नत या जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता करें।